हैल्लो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास class 11 का यूनिट नंबर 7 का वीडियो नंबर 25। तो बेटे ये 7वीं यूनिट का 25वां वीडियो है और इससे पहले 24 वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर 7 को पूरा पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो जो एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो kmd Saharanpur. तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमें पढ़ना है क्षारकों की प्रबलता, या फिर आप इसे इंग्लिश में कह सकते हो strength of bases. तो क्षारकों की प्रबलता या strength of bases के बारे में हमें डिस्कस करना है। जैसे कि कल हमने अम्लों की प्रबलता के बारे में डिस्कस किया था, तो मेरे साथ साथ लिखने की कोशिश करेंगे। देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ कि मेरे साथ साथ लिखना कि जो क्षारकों की प्रबलता होती है ना, यहाँ लिखते हैं क्षारकों की प्रबलता। ये क्षारकों की प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है या समानुपाती होती है H positive या फिर आप कह सकते हो प्रोटॉन, ठीक है, प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता के, ग्रहण करने की क्षमता। तो किसी भी क्षार में या क्षारक में प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता जितनी ज़्यादा होती है, हम कहेंगे कि उस क्षारक की प्रबलता भी उतनी ही ज़्यादा होगी। और प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता अनुक्रमानुपाती होती है वियोजन की मात्रा के, वियोजन की मात्रा कह दो या आयनन की मात्रा कह दो, वियोजन की मात्रा। और वियोजन की मात्रा को हम किससे प्रदर्शित करते हैं? अल्फा से। पता है ना आपको, वियोजन की मात्रा को हम अल्फा से प्रदर्शित करते हैं। और वियोजन की मात्रा अल्फा किसके अनुक्रमानुपाती होती है? वियोजन स्थिरांक के।
वियोजन स्थिरांक। और वियोजन स्थिरांक को हम किससे प्रदर्शित करते हैं भाई? अम्ल के लिए तो हम, एसिड के लिए तो हम प्रदर्शित करते थे के ए से, पर बेस के लिए प्रदर्शित करते हैं वियोजन स्थिरांक को के बी से। मतलब कहने की बात बिल्कुल साफ है कि मान लो आपके पास दो अम्ल हैं, उनकी प्रबलता आप चेक कर पा रहे थे। अब आपके पास मान लो दो क्षारक हैं, दो क्षारकों में से जिस क्षारक के लिए के बी का मान ज़्यादा होगा वो क्षारक ही प्रबल होगा दोनों क्षारकों में से। ठीक है, जिस क्षारक के लिए के बी का मान ज़्यादा होगा यानी वियोजन स्थिरांक या आयनन स्थिरांक का मान ज़्यादा होगा वो क्षारक ही प्रबल क्षारक होगा। जिस क्षारक के लिए वियोजन की मात्रा यानी अल्फा का मान ज़्यादा होगा वो क्षारक ही दोनों क्षारकों में से प्रबल क्षारक होगा, वो ही बेस दोनों बेस में से स्ट्रॉन्ग बेस होगा। और जिस क्षारक में एच पॉजिटिव आयन या प्रोटॉन, प्रोटॉन को आप ऐसे भी लिख सकते हो पी पॉजिटिव, एच पॉजिटिव या पी पॉजिटिव आयन को ग्रहण करने की क्षमता ज़्यादा होगी वो दोनों में से क्या होगा? प्रबल क्षारक होगा। ठीक है, एक हेडिंग लिख लो, नोट। देखो एक बात बताता हूं आपको, नोट हेडिंग लिख लो। मान लो मैं आपको कहूं कि हमारे पास NaOH है, NaOH, तो सबको पता है कि NaOH क्या है? प्रबल क्षारक है। NaOH क्या है? प्रबल क्षारक, पता है ना सबको। और यदि मैं बात करूं एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड की, तो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड AlOH का होल थ्राइस, ये क्या है? ये दुर्बल क्षारक है, ये है दुर्बल क्षारक, ये लिख दिया मैंने दुर्बल क्षारक। अब आप देख लो जरा दोनों को ध्यान से। इसके पास, इसके पास एक OH है और इसके पास कितने OH हैं? तीन। तो ऐसा बिल्कुल भी मत समझना कि ज़्यादा OH हैं यानी ज़्यादा OH नेगेटिव आयन यदि किसी क्षारक के पास हैं तो वो प्रबल होगा। इसका मतलब किसी क्षारक की प्रबलता इस बात पर निर्भर नहीं करती है कि उसके एक अणु के पास कितने OH नेगेटिव आयन हैं। क्षारक की प्रबलता केवल इस बात पर निर्भर करती है कि उसका अल्फा और Kb ज़्यादा है या नहीं है, न कि इस बात पर निर्भर करती है कि एक अणु के पास कितने OH हैं। इसके पास तो तीन OH हैं, फिर भी ये दुर्बल क्षारक है। तो यहाँ हम लिख लेते हैं, अतः लिखो आप भी मेरे साथ साथ, अतः किसी क्षारक, अतः किसी क्षारक की प्रबलता, क्षारक की प्रबलता इस बात पर, क्षारक की प्रबलता इस बात पर, इस बात पर निर्भर नहीं करती है, निर्भर नहीं करती है, किसी क्षारक की प्रबलता इस बात पर निर्भर नहीं करती है कि उसके एक अणु के पास, एक अणु के पास कितने OH नेगेटिव आयन हैं, कितने OH नेगेटिव आयन हैं, अपितु उसके अल्फा, अल्फा माने वियोजन की मात्रा, तथा Kb, Kb का मतलब वियोजन स्थिरांक, अपितु उसके अल्फा तथा Kb के मान पर निर्भर करती है, निर्भर करती है। बताओ समझ में आई क्या ये बात? मतलब आपको OH नेगेटिव आयनों की संख्या गिनकर यह निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना है कि कौन प्रबल क्षारक है और कौन दुर्बल क्षारक है, ठीक है। अच्छा, एक हेडिंग लिख लो आप, एक चीज और बताता हूं। हेडिंग लिखो, क्षारकों की, क्षारकों की आपेक्षिक प्रबलता, क्षारकों की आपेक्षिक प्रबलता, क्षारकों की आपेक्षिक प्रबलता। देखो इसमें एक बात बताऊंगा, बहुत आसान है, एकदम समझ में आ जाएगा। यदि हम दो क्षारकों की प्रबलताओं की तुलना करते हैं ना, तो ऐसे कर सकते हैं तुलना, लिखो मेरे साथ साथ। पहले क्षारक की प्रबलता पहले क्षारक की प्रबलता तो हमने लिख ली ऊपर, ये लिख ली पहले क्षारक की प्रबलता। अपॉन में हम लिख देंगे दूसरे क्षारक की प्रबलता, अपॉन में हम लिखेंगे दूसरे क्षारक की प्रबलता। तो यदि दो क्षारकों की प्रबलताओं की आपको तुलना करनी है तो इसका तरीका यह है कि आप पहले क्षारक का वियोजन स्थिरांक, सॉरी वियोजन स्थिरांक क्या, वियोजन की मात्रा ऊपर लिखो और दूसरे की नीचे लिखो। और या फिर एक तरीका यह है कि पहले क्षारक का वियोजन स्थिरांक के बी वन लिख दूं अपॉन के बी टू, ऐसे लिख दो आप। तो आप क्षारकों की आपेक्षिक प्रबलता की जब भी तुलना करोगे, जब आपेक्षिक प्रबलता आपको निकालनी है तो आप क्या करोगे, पहले क्षारक का वियोजन की मात्रा ऊपर लिखो, दूसरे के नीचे लिखो, इसका अनुपात से आपको इनकी आपेक्षिक प्रबलता प्राप्त हो जाएगी। और वियोजन स्थिरांक से भी आप के बी वन के बी टू ऐसे लिख सकते हो, के वन अपॉन के टू भी लिख सकते हो। तो इसके अंडर रूट से आप निकाल सकते हो, प्रबलताओं की तुलना कर सकते हो। ठीक है, जल्दी से पोज करके लिखो, आप पोज करके लिखो जल्दी, फिर मैं अगली बात बताता हूँ आपको। लिख लिया बेटे? ठीक है। तो जिस प्रकार हम अम्लों की प्रबलता निकालते हैं ना, अम्लों की प्रबलता, अम्लों की प्रबलता किस तरह निकलती है? H पॉजिटिव आयन या प्रोटॉन देने की क्षमता से। यहाँ अल्फा से भी निकाल सकते हो आप, और वियोजन स्थिरांक के ए से भी निकाल सकते हो। यदि आप एसिड की बात करते हो तो वियोजन स्थिरांक को के ए से प्रदर्शित करते हैं। इसी तरीके से आप क्षारक की प्रबलता भी निकाल सकते हो। क्षारक की प्रबलता में आपको देखना पड़ेगा कि क्षारक की प्रोटॉन को यानी H पॉजिटिव आयन को ग्रहण करने की क्षमता कितनी है, पहली बात। दूसरी बात, अल्फा वियोजन की मात्रा कितनी है ये देखनी पड़ेगी। और तीसरी बात, के बी वियोजन स्थिरांक कितना है ये देखना पड़ेगा। ठीक है। <clears throat> तो जैसे आपने अम्ल की प्रबलता निकाल ली थी, बिल्कुल इसी तरीके से क्षारक की प्रबलता भी निकल जाती है। एक हेडिंग लिख लो आप, नोट, नोट हेडिंग लिखो। एक बात बताता हूँ आपको, बहुत अच्छी समझ में आ जाएगा एकदम। पी के पी के बी की बात करेंगे। कल हम बात कर रहे थे पी के ए की।
ये होता है माइनस लॉग के बी के बराबर, या फिर आप इसे ऐसे भी कह सकते हो, या P K B is equal to log one upon K B. इसका मतलब पी के बी और के बी एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं। जब ये दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं तो इसका मतलब ये है कि जब पी के बी ज़्यादा होगा यानी बढ़ेगा तो ये कम होगा, और जब ये कम होगा तो ये ज़्यादा होगा। इसका मतलब ये है कि मान लो किसी क्षारक के लिए पी के बी का मान कम है, किसी क्षारक के लिए पी के बी का मान कम है, तो इसका मतलब उसके लिए के बी का मान ज़्यादा होगा, और के बी का मान ज़्यादा होगा तो उसके लिए अल्फा का मान भी ज़्यादा होगा, और अल्फा का मान ज़्यादा होगा तो उसके अंदर H पॉजिटिव यानी प्रोटॉन को ग्रहण करने की क्षमता भी ज़्यादा होगी, और जिस क्षारक के अंदर प्रोटॉन को ग्रहण करने की क्षमता ज़्यादा होती है तो इसका मतलब उसकी प्रबलता भी ज़्यादा होगी। तो कुल मिला के निष्कर्ष क्या निकला? निष्कर्ष निकला कि इसलिए यदि आपके पास कोई क्षारक है और उस क्षारक के लिए पी के बी का मान कम है, पी के बी का मान क्या है? कम। यदि पी के बी का मान कम होगा तो वो जो क्षारक है उस क्षारक की प्रबलता अधिक होगी। क्षारक की प्रबलता क्या होगी? अधिक। तो उस क्षारक की प्रबलता हम लिख सकते हैं कैसी होगी? अधिक होगी। ठीक है, यदि पी के बी का मान कम है, जितना भी कम है, मान लो दो क्षारक आपको दे दिए और दोनों के, दोनों के आपको दे दिए H पॉजिटिव ग्रहण करने की क्षमता, ठीक है, मान लो दो क्षारक आपको दे दिए और उनकी H पॉजिटिव को ग्रहण करने की क्षमता दे दी और आपसे पूछ लिया कि दोनों में से बताओ कौन सा प्रबल क्षारक है, तो जिसके लिए H पॉजिटिव ग्रहण करने की क्षमता ज़्यादा होगी वही प्रबल क्षारक होगा। यदि आपको अल्फा के मान दे दिए दोनों के लिए और पूछा कौन सा प्रबल क्षारक है, तो जिसका अल्फा ज़्यादा होगा वही प्रबल क्षारक होगा दोनों में से। और यदि आपको केबी के मान दे दिए दो क्षारकों के लिए और पूछ लिया कौन सा प्रबल क्षारक है, तो जिसके लिए केबी का मान ज़्यादा होगा वही प्रबल क्षारक होगा। पर यदि पी के बी के मान दे दिए दो क्षारकों के लिए और आपसे पूछ लिया कौन सा प्रबल क्षारक है, तो ऐसी स्थिति में पी के बी का मान जिसके लिए कम होगा वो प्रबल क्षारक होगा। ये चार बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। पी के बी के बी का व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। इसलिए जब इनमें दोनों में व्युत्क्रमानुपाती संबंध है तो जिस क्षारक का पी के बी कम होगा उसका ही के के बी ज़्यादा होगा, और जिसका के बी ज़्यादा होगा वो ही अल्फा ज़्यादा दिखाएगा, अल्फा ज़्यादा दिखाएगा यानी प्रोटॉन ज़्यादा ग्रहण करने की क्षमता रखेगा। तो ध्यान रखना भाई, जिसमें एच पॉजिटिव ग्रहण करने की क्षमता ज़्यादा है वही प्रबल क्षारक होगा, जिसका अल्फा ज़्यादा है वो प्रबल क्षारक होगा, जिसका के बी ज़्यादा है वो प्रबल क्षारक होगा, पर जिसका पी के बी कम है वो प्रबल क्षारक होगा। यदि आप दो क्षारकों की या दो से अधिक क्षारकों की भी तुलना करोगे, ठीक है। तो हमने यहाँ क्या लिखा है कि यदि पी के बी कम है तो क्षारक की प्रबलता ज़्यादा होगी, ठीक है। चलो एक हेडिंग लिखो, के ए तथा के बी में संबंध। एक हेडिंग लिखते हैं, के ए तथा के बी में संबंध, के ए तथा के बी में संबंध, के ए तथा के बी में संबंध। देखो के ए का मतलब पता है ना, के ए का मतलब अम्ल का वियोजन स्थिरांक और के बी का मतलब होता है क्षारक का वियोजन स्थिरांक, ठीक है। Dissociation constant of acid and dissociation constant of base. अब इनका संबंध यदि आपको निकालना है तो आप एक काम करो, सबसे पहले कोई अम्ल ले लो, एक एक अम्ल ले लिया हमने बी एच, मैं लिख देता हूँ नीचे इसके ये अम्ल है, एसिड है, और इस बी एच को आप पानी में घोल दो। जब आप इसे पानी में घोल दोगे तो क्या होगा बताओ भाई, अम्ल है तो ये एच पॉजिटिव आयन दे देगा अपना, एच पॉजिटिव आयन जब इसने इसे दे दिया तो ये एच टू ओ किस में बदल जाएगा, एच थ्री ओ पॉजिटिव में, और बी नेगेटिव बचेगा यहाँ, ये बच गया बी नेगेटिव, ठीक है। तो यदि इस अभिक्रिया के लिए आप के ए निकालते हो, वियोजन स्थिरांक निकालते हो इसका अम्ल का, एसिड का, तो आप क्या करोगे, एच थ्री ओ पॉजिटिव का सक्रिय द्रव्यमान गुणा बी नेगेटिव का सक्रिय द्रव्यमान कह दो, या एक्टिव मास कह दो, या मोलर कंसंट्रेशन कह दो, या केवल कंसंट्रेशन कह दो। अपॉन में हमें बी एच का लिखना है, B H, active mass of B H. H two O के एक्टिव मास को लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एच टू ओ का एक्टिव मास कभी नहीं बदलता है, सक्रिय द्रव्यमान या मोलर सांद्रण जल का नहीं बदलता है, क्योंकि उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा है, उसे लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये हमारा हुआ समीकरण नंबर एक। अब आपके पास जो ये अम्ल है ना, इसी अम्ल का संयुग्मी क्षारक होना चाहिए। संयुग्मी क्षारक इसका क्या होगा? बी नेगेटिव। भाई एच पॉजिटिव निकलने के बाद जो भी बचेगा वो बी नेगेटिव बचेगा। मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये है क्षारक या बेस, इसका संयुग्मी क्षारक है। जब ये इसे आप पानी में घोल दोगे तो क्या होगा? क्या होगा? क्षारक है, इसकी आदत है H पॉजिटिव ग्रहण करने की, तो यहाँ से एक H पॉजिटिव ग्रहण कर लेगा। इसने तो अपना H पॉजिटिव दे दिया था, ये ग्रहण करेगा और ग्रहण करेगा तो क्या बनेगा? बी एच, ठीक है, बी नेगेटिव था, H पॉजिटिव आ गया, इसलिए कोई आवेश नहीं है। प्लस जब इसमें से H पॉजिटिव निकल गया तो यहाँ क्या बचा? O H नेगेटिव। इसके लिए आप निकाल दो के बी। के बी जब आप निकाल लोगे तो concentration of B H into concentration of O H negative, इन दोनों को ही तो ऊपर लिखना होता है, अपॉन एच टू ओ को लिखना ही नहीं, कंसंट्रेशन ऑफ बी नेगेटिव। ये कह दिया हमने इक्वेशन नंबर सेकंड, ठीक है। अब आप एक काम करो, इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड की गुणा कर दो, के ए और के बी की। यदि आप के ए इंटू के बी करोगे तो के ए के जगह क्या लिखूं? के ए के जगह लिखूं एच थ्री ओ पॉजिटिव का कंसंट्रेशन इंटू बी नेगेटिव का कंसंट्रेशन अपॉन बी एच का कंसंट्रेशन, ये लिख दिया। इंटू के बी की जगह क्या लिखना है, इधर लिख दूं थोड़ा आगे, बी एच का concentration into O H negative का कंसंट्रेशन अपॉन में क्या लिखना है, बी नेगेटिव का कंसंट्रेशन। अब आपको पता है बी एच से तो बी एच कट जाएगा और बी नेगेटिव से बी नेगेटिव कट जाएगा। हमारे पास क्या बचा, K A into K B is equal to H three O positive का concentration into O H negative का कंसंट्रेशन, यही तो बचा है। चलो पोज करके लिखो पहले आप, फिर लिखेंगे इसे। पोज करके लिख लो। लिख लिया बेटे? ठीक है, ध्यान से समझ लेना क्या बचा है, देख लो एक बार। वैसे तो लिख लिया होगा आपने। K A into K B is equal to H three O positive और ओ एच नेगेटिव, ये बचे हैं।
हमारे पास बचे हैं K A into K B is equal to concentration of H three O positive into concentration of O H negative. अब देखो, जल के आयनों की सांद्रताओं का गुणनफल है, इसे कहते हैं जल का आयनिक गुणनफल। तो इसलिए आप इसकी जगह क्या लिख सकते हो, इसकी जगह लिख सकते हो K A into K B is equal to K W. तो ये संबंध होता है के ए और के बी में, ठीक है। बस इतना ध्यान रखना है, के ए क्या है, अम्ल का वियोजन स्थिरांक है के ए, अम्ल का वियोजन स्थिरांक। के बी क्या है, क्षारक का वियोजन स्थिरांक। और के डब्ल्यू क्या है, जल का आयनिक गुणनफल। लिख लेते हैं, चलो इस बात को यहां से लिखते हैं, जहां के डब्ल्यू लिख लो, के ए और के बी तो पता ही है आपको। जहां के डब्ल्यू क्या है, जल का, जल का आयनिक गुणनफल, जल का आयनिक गुणनफल, जल का आयनिक गुणनफल है, ठीक है। अच्छा, एक हेडिंग लिखो, नोट। देखो एक बात बताता हूं आपको, ये जो फार्मूला है ना K A into K B is equal to K W, ये फार्मूला केवल वहां अप्लाई होगा जहां आपके पास जो अम्ल और क्षारक है ना वे दोनों एक दूसरे के संयुग्मी हो। यानी ये फार्मूला केवल संयुग्मी अम्ल क्षारक युग्म के लिए ही कार्य करता है, ठीक है। यहां लिख लो, चलो, उपरोक्त, उपरोक्त संबंध, उपरोक्त संबंध केवल संयुग्मी, उपरोक्त संबंध केवल संयुग्मी अम्ल क्षारक, उपरोक्त संबंध केवल संयुग्मी अम्ल क्षारक युग्मों, के लिए के लिए ही कार्य करता है, ठीक है, या के लिए ही होता है, केवल ऐसा भी लिख सकते हो आप कि यहाँ ये फार्मूला सिर्फ वहाँ अप्लाई होगा जहाँ संयुग्मी अम्ल क्षारक होंगे। जैसे हमने अम्ल क्या लिया था, हमने अम्ल लिया था, हमने अम्ल लिया था बी एच, और क्षारक क्या लिया था, क्षारक लिया था H पॉजिटिव निकल जाएगा तो क्या बचेगा, बी नेगेटिव। तो बताओ इन दोनों में एक प्रोटॉन का ही तो अंतर है, एक H पॉजिटिव का ही तो डिफरेंस है दोनों में। तो जिन अम्ल क्षारकों में केवल एक प्रोटॉन का अंतर हो, H पॉजिटिव का अंतर हो, ऐसे अम्ल क्षारकों को ही हम कहते हैं संयुग्मी अम्ल क्षारक। इस अम्ल का संयुग्मी क्षारक ये है और इस क्षारक का संयुग्मी अम्ल ये है। तो यदि आपके पास कोई ऐसे अम्ल और क्षारक हैं जो एक दूसरे के संयुग्मी हैं तो केवल वही काम करेगा ये फार्मूला, नहीं तो काम नहीं करने का बिल्कुल भी। ठीक है, समझ में आई ना बात। चलो अगली बात कर रहे हैं। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि ये जो यहाँ से नई बात सीख रहे हैं हम, ये जो जल का आयनिक गुणनफल होता है ना, इसका मान होता है एक गुणा दस की घात माइनस चौदह, एक गुणा दस की घात माइनस चौदह। इसलिए आप के ए इंटू के बी को बराबर लिख सकते हो एक गुणा दस की घात माइनस चौदह, दस की घात माइनस चौदह लिख लो बस खाली, दस की घात माइनस चौदह, या एक गुणा दस की घात माइनस चौदह भी लिख सकते हो। तो इसके ऊपर न्यूमेरिकल आ सकते हैं पेपर में। संयुग्मी अम्ल क्षारक युग्म दिया जाएगा आपको, के ए दे दिया तो के बी पूछ लेंगे और के बी दे दिया तो के ए पूछ लेंगे। ये तो पता ही है आपको इन दोनों का गुणनफल कितना होगा, दस की घात माइनस चौदह। अब देखो एक बात बताता हूँ आपको, यहाँ से एक हेडिंग लिख लो, नोट, एक चीज़ और सीख लो, एक चीज़ ये सीख लो, हमें पता है के ए और के बी इन दोनों का गुणनफल कितना होता है, के डब्ल्यू के बराबर। ठीक है, अब यदि मैं कहूँ कि यदि मैं लॉग ले लूँ, लॉग ले लिया मान लो मैंने दोनों तरफ लॉग ले लिया, दोनों तरफ लॉग लिया तो ये हो जाएगा लॉग के ए गुणा ये हो जाएगा log K B is equal to ये हो जाएगा लॉग के डब्ल्यू, ठीक है। और ऋणात्मक लॉग ले लो, यहाँ भी माइनस ले लो, यहाँ भी माइनस ले लो और यहाँ भी माइनस, ठीक है। तो आपको पता है कि क्या होता है, लॉग में गुणा है तो इसका मतलब जुड़ जाएगा। और आपको इस बात का भी पता है कि भाई माइनस लॉग के ए किसके बराबर होता है, पी के ए के बराबर होता है। के ए के ऋणात्मक लघुगणक को क्या कहते हैं, पी के ए। के बी के ऋणात्मक लघुगणक को क्या कहते हैं, पी के बी। और के डब्ल्यू के ऋणात्मक लघुगणक को क्या कहते हैं, पी के डब्ल्यू। तो इसका संबंध भी आप निकाल सकते हो। और ये गुणा में है ना, गुणा में लॉग क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, आपको पता है गुणा में लॉग क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं। तो यहाँ तो मैं बीच में प्लस का निशान लगा दूंगा और ये माइनस लॉग के ए को लिखूंगा मैं, माइनस लॉग के ए, के ए के ऋणात्मक लघुगणक को मैं लिखूंगा पी के ए के बराबर, पी के ए, ये तो हो गया पी के ए। और गुणा में लॉग जुड़ जाते हैं, यहाँ लिखूंगा मैं पी के बी और माइनस लॉग के डब्ल्यू, के डब्ल्यू के ऋणात्मक लघुगणक को हम कहते हैं पी के डब्ल्यू। तो ये भी संबंध ध्यान रखना है आपको, ये वाला। कभी-कभी ऐसा होता है कि फार्मूला ये वाला भी प्रयोग करना पड़ जाता है। यदि आपको पी के ए, पी के बी और पी के डब्ल्यू इन तीन में से किसी दो की वैल्यू आपको पता है, किन्हीं दो की वैल्यू आपको पता है, तो आप निकाल सकते हो किसी तीसरे की वैल्यू। तो एक तो ये फार्मूला याद रखना है, एक ये फार्मूला याद रखना है और एक ये वाला। ये तीनों फार्मूले आपको याद रखने हैं, ठीक है। अब हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से पोज करके लिखेंगे, पोज करके लिखो बेटे। लिख लिया? ठीक है। तो बेटे मुझे उम्मीद है आपके समझ में आया होगा क्षारकों की प्रबलता, जैसे कल हमने पढ़ा था अम्लों की प्रबलता। बस एक बात का ध्यान रखा करो, एक तो यहाँ हमने क्या करा, के ए और के बी में संबंध भी निकालना सीखा, ये भी समझ में आ गया होगा आपके। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़ना है, आप प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़ाई करा करो अपनी। जो बच्चा प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग चलता रहेगा, अपने नोट्स बनाता रहेगा, उसकी पढ़ाई बहुत अच्छी होती रहेगी। और जो बच्चा प्लेलिस्ट के अनुसार नहीं चलेगा उसकी पढ़ाई अच्छी नहीं होगी, ठीक है। बस इस बात का ध्यान रखो, मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करो। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.